Hello guys, स्वागत आप सभी का इस वीडियो में आज की वीडियो में हम सिखने वाले हैं finite और non-finite verb कल की वीडियो में हमने किनी transitive और intrangitive regular और irregular verb आज हम करेंगे finite और non-finite इस topic में काफ़ी बच्चों को काफ़ी student को काफ़ी problem रहती है अगर आपने ये वीडियो अच्छे से देख लिए ध्यां से समझ लिया इतना मुश्किल नहीं है जितना आप लोगों को मुश्किल लगता है मैं आपको बहुत एजी चरीके से सिखाने वाली इस वीडियो में वीडियो को लाश्ट जरूर देखना अगर आप वीडियो को स्किप करके देखेंगे तो आपको कुछ समझ आने वाला नहीं है वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर लाश्ट तक अच्छे से समझना और देखना हम थोड़ा पढ़ेंगे लेकिन अच्छा पढ़ेंगे तो हम करते हैं वीडियो को start वर्ब को दो भागों में बाटा गया कुन-कुन सी एक तो आया finite वर्ब और एक non finite वर्ब अब बात आते हैं finite वर्ब क्या होते हैं जब भी हम किसी topic को सीखते हैं या पढ़ते हैं तो सबसे पहला हमारा काम होना चाहिए जो हमारा topic है उसके बारे में हमें knowledge होनी चाहिए कि वो है क्या और वो कैसे काम करता है जब तक हमें topic के बारे में clarity नहीं होगी हम आगे नहीं सीख पाएंगे तो finite वर्ब का मतलब होते है जो भी आपकी dictionary में जो भी इस दुनिया में कोई वर्ब है वो finite वर्ब होती है यानि कि dictionary जो भरी पड़ी है वर्ड से वर्ब से वो क्या है हमारी सारी finite वर्ब है अब finite वर्ब कैसे काम करती है वो देखते है जो finite वर्ब होती है वो tense number person जो finite वर्ब होती है वो tense के according number के according person के according अपने रूप को change कर लेती है tense मतलब क्या होता है जैसे जैसे tense बदलेगा तो वर्ब की form भी change हो जाएगी जैसे जैसे number होगा number मनलब singular number और plural number सबको पता है singular number और plural number होते है person क्या होता है first person second person and third person जब ये change होंगे तो हमारे वर्ब की form भी change हो जाएगी जो वर्ब की form इनके according change हो जाए वो हमारे finite वर्ब होती है समझाये सभी को definition बिलकुल आसान भासन मैंने आपको बताया है जो वर्ब इनके according change हो जाए वो हमारे finite वर्ब होती है एक्जेम्पल से सीखते हैं जैसे मैंने कहा सिंपल से एक्जेम्पल लेते हैं I go to school ओकी I go to school तो go क्या है हमारी verb है कौन सी? finite verb है अब देखें अगर मैंने ये कह दिया यहां पर he goes to school ये था मैं school चाती हूँ यहां आ गया he school जाता है यानि कि ये क्या है हमारा third person है और singular number है तो हमारी verb की form के साथ क्या लग गया S या ES तो यानि कि जो main verb है जो हमारी go main verb है उसका रूप change हो गया किसमें? गोज में तो इसका रूप बदल गया तो क्या हुई है हमारी finite verb clear है? जैसे मैंने कहा see went to school वह school गई जो went है ये हमारी main verb क्या थी? ये हुई हुई अब हमने tense को change किया ये हमारा present था और यहां हमारा past आ गया जब हमारा tense change हुआ तो हमारी verb की form भी change हो गई I hope आपको clear हो गया होगा कि finite verb क्या होता है एक बार दोबारे से मैं आपको repeat कर देती हूँ finite verb वो होती है जो tense, number, o person के according अपने रूप को change कर ले यानि कि अपने आपको बदल ले तो वो क्या होगी हमारी finite verb होगी के लिए यहां तक अब बात आते है non finite verb क्या होती है non finite verb क्या होती है यह अब हम सीखेंगी जितना भी हम spoken में use करते है वो सारी जादतर हमारी non finite verb होती है non finite verb का मतलब होता है जो किसी भी person, number या tense इनकी according अपने आपको ना बदले individual अपना काम करें उनके कोई परभाव ना पड़े किसी भी subject का किसी भी tense का किसी भी number का तो वो होती है हमारे non finite verb देखते हैं एक्जाम्पल से कैसे जैसे मैंने कहा I want to go गो मैंने ये बोला अब देखो जो एक तो हमारी verb ये है और एक ये है इसकी हिंदी निकल के आएगी मैं जाना चाहता हूं या चाहती हूं ठीक है मैं जाना चाहती हूं इसकी हिंदी ये आए एक हमारी main verb ये है और एक ये है जो subject में हमारी जब हम हिंदी का word sentence बोलेंगे तो जो last में verb है वो हमारी पहले आ जाएगी यानि कि पहले आ गई ये last वाली verb हमारी पहले आ जाएगी ये जो वर्ब हुई ये हमारी हुई finite verb यानि कि subject के according change हो जाएगी जैसे मैंने यहां कह दिया I wanted to go अब जो wanted है यानि कि जो वर्ब की first form थी वो हमारी change होगी wanted में ये हमारा past का sentence हो गया और ये हमारा present का sentence था जो change हो गया तो ये हमारी finite होई ठीक है और इस वर्ब पे तो कोई असरी नहीं हुआ चाहे आपका subject I हो चाही ही हो चाही सी हो वो हमारा go ही रहेगा उस पे कोई परभाव नहीं पड़ेगा जिस पे कोई परभाव ना पड़े किसी भी subject का किसी भी number का और किसी भी tense का वो हमारी non finite वर्ब कहलाएगी गोट इट अब बात करते हैं जब भी हम पड़ते हैं जैसे मैंने कहा eat, go, read, make यह मैंने बोला हमने पड़ा है eat का मतलब होता है घाना go का जाना, read का पड़ना, make का बनाना यहीं पड़ा है हमने? नहीं भई हमने यह गलत पड़ा है यह word हो सकता है खाना यह हम ऐसे यूज नहीं करते हैं ठीक है? हम यूज करते हैं जब भी eat का नाम लेंगे तो खाओ हमेशे यह order में यूज होता है खाओ, जाओ, पढ़ो, और बनाओ ऐसे यूज करते हैं आपनी काफ ही बार सूकन में भी यूज क्या होगा अपनी वै से शाम होगा जब भी आपके से कहते हो खाना खाओ यह फूद बोलते हो तो खाना खाओ क्यों बोलते हो खाना खाना बोलो मैंने कहा जाना जाना तो नहीं बोलते कहते जाओ गो बहर जाओ गो आउटसाइड ओडरे देते न तो इसकी सयन समरी जाओ पढ़ो बनाओ ये निकलते है ना की जाना पढ़ना बनाना ये नहीं होता है जब भी हम इसका यूज निकालेंगे तो इसके आगे to लग जाएगा अगर हमने to लगा दिया to go उसका मीनिंग होता है जाना to read उसका मीनिंग होता है पढ़ना to make उसका मीनिंग होता है बनाना I hope आपको समझ में आगय होगा अच्छी परकार से फिर भी दोबर मैं आपको बता देती हूँ जब भी to के without ये वर्ब आएगी हमारी तो उसकी sense आगी खाओ जाओ पढ़ो बनाओ order form में किसी को order दे रहे हैं ठीक है जब इसके साथ to आजाएगा तो इसकी sense निकलेगी खाना जाना पढ़ना बनाना ठीक है के लिए रहे हैं तक आगे देखते हैं अब अपने point पे आते हैं जब भी sense हमारी निकलेगी last वाली जो वर्ब होगी वो subject के साथ आएगी चाहती हूँ चाहना क्या तो want तो आगया I के साथ want अब ये हमारी second verb है ये हमारी second verb तो ये आएगी two के साथ ठीक है मैं पढ़ना मैं जाना चाहती हूँ जाना इसकी sense निकली to go की जाना निकली ठीक है समझाया ठीफर आपको समझा गया तो ये हो गया हमारे non finite verb अब बात आती है हमारी इसके part पे आते हैं इसके part तीन है कुन कुन सी है देखते है आई होप आपको अच्छे समझ आ रहा है अगर वीडियो अच्छे लगए तो वीडियो को लाइक कर दीजीगा अगर वीडियो को आप लाज तक देखने है तो मैं पूरी आसा के साथ कह सकती हूँ उम्मीद के साथ कह सकती हूँ तो आपको इस कॉंसेप्ट में कोई भी प्रोलम नहीं आने वाली है बस सर्त यह है कि आपको लाज तक वीडियो को देखना है अब जो नोन फाइनेट वर्भ होती है उसके पार्ट कुन कुन से होते हैं इन्फिनेटिव जिरेंट और पार्टिसिपल इन्फिनेटिव जिरेंट और पार्टिसिपल यह इसके तीन पार्ट होते हैं आज हम केवल इन्फिनेटिव पर ही बात करेंगे क्योंकि हम थोड़ा पढ़ेंगे लेकिन अच्छा पढ़ेंगे अगर आप प्रैक्टिस ही नहीं कर पाए समझ ही नहीं पाए तो ज्यादा पढ़ाने का कोई फायदा नहीं होने वाला है इसलिए एक-एक टोपिक पे बारी-बारी से हम किलियर करते वे चलेंगे अपने सभी पॉइंटों को इन्फिनेटिव का मतलब होता है यह हमारा इन्फिनेटिव क्या है नाउन की तरह काम करता है जो यह वर्ब तो होती है जो यह वर्ब तो होती है बट यह नाउन एड्जेक्टिव और एड्वर्ब की तरह काम करती है ठीक है कहने को तो यह वर्ब है लेकिन नोन फिनाइट वर्ब है लेकिन यह हमारे नाउन adjective और adverb की तरह काम करती है example से बारे-बारे से सीखेंगे जब भी infinitive यानि subject की तरह काम करे तो वो हमारा infinitive होता है इसको हम बोल चकते है two plus verb की first form यानि इसकी sense निकलेगी जाना जब subject की तरह काम किया जाएगा तो इसका meaning निकलेगा जाना जो infinitive verb हमारी infinitive verb हमारी कैसे use होती है two plus verb की first form और sense क्या निकलेगी हमारी ना, ने, और नी जब भी ना, ने की बात आएगी वो हमारी infinitive verb कहलाएगी ठीक है infinitive verb कहलाएगी अब जो infinitive verb है वो two के साथ भी आती है और without two भी आती है example सी सीखेंगे कि two कैसे लगाएगे और without two इसका use कैसे होगा मैंने कुछ example लिए है जो subject के दुआरा use होते है noun की रूप में जिसका use होता है noun क्या होता है subject होता है और pronoun क्या होता है वो भी subject होता है यानिकि subject के रूप में इसका use हम कैसे करेंगे to का, देखते हैं तैरना एक कला है तो तैरना क्या होता है, swim होता है और swim के साथ हमने to लगा दिया तो इसका meaning निकला तैरना यानिकि तैरना एक कला है to swim is an act समझाया, इसकी sense निकली हमारी तहलना यानि कि ना आ गया तो हमें to और वर्ब की first form लेनी तो ना की sense निकलेगी वो हमारे infinitive verb कहलाएगी समझाया है? तहलना एक व्यायाम है हम काफी sentence ऐसे बोलते है अपने day to day life में बस ऐसे ही बनाईए और practice कीजेगा आपको easily sentence बनाने आ गई होंगे तहलना तहलना क्या होता है? walk to लग गया तो इसकी sense आ गई तहलना ना ना की sense निकली तो तहलना एक व्यायाम है to walk is an exercise next देखते हैं दोस खोजना आसान है तो खोजना क्या होता? find होता है to find हो गया? खोजना मैंने आपको अभी अभी बताया था कि जब to लग जाता है तो उसका meaning हो जाता है खोजना अगर मैं यहाँ to हटा कि only find बोलूँगी तो उसका meaning होता है खोजो ठीक है? तो इसका क्या होगा? मारे दोस खोजना आसान है to find fault is easy अगर मैं अभी आपसे कहूं कि कुछ example लेते जैसे तुम्हें भूलना आसान नहीं है तो भूलना क्या होता है? forget होता है to forget is not that easy इतना आसान नहीं यह तुम्हें भूलना किसी को मार्फ करना आसान नहीं है to forgive is not easy someone ऐसे काफी sentence हम अपनी daily to daily life में बोलते हैं आप ऐसी sentence की list बनाएए और बारे बारे से practice किजिएगा पूरे दावे के साथ कैसकती हूँ पूरी confidence के साथ कैसकती हूँ इस topic को करने के बाद ऐसी sentences आप easily बना पाएंगे ठीक है तो practice जरूर किजिएगा next चलते हैं जब हम infinitive verb का use करते हैं एक object की तरह है यानि कि ये तो हमने use सीखा subject की तरह है अब बात आते एक object की तरह है कैसे जैसे वह पैसा कमाना चाहता है तो he wants to earn money जो ये है to earn ये एक object है किसका he का ये verb हो गई ये subject हो गया और ये हमारा object हो गया और ये हमारा other word हो गया समझाया sentence बनाना आप तो आपको आता है क्योंकि हम पहले noun, pronoun और adjective कर चुके हैं और आज हम verb किलिर करने वाले तो I hope sentence बनाना तो आपको आ गया होगा तो ये कि हमारा subject है ये verb है और ये object है तो जो to are new किस की तरह यूज हुई है हमारी object की तरह next देखती है वह doctor बनना चाहता है तो he wants to be a doctor जो ये changing हुआ है ये subject के according लगए हमारे wants अगर यहाँ I होता तो S नहीं लगता I want लगता जो to be है ये हमारे object की तरह यूज हुआ है ठीक है समझा गया कि हम जो to be verb है उसको हम कैसे subject की तरह sentence में यूज करते है और कैसे object की तरह यूज करते है ऐसा ही नहीं है कि जो ये verb है ये to के साथ ही आती है ये without to भी आती है वो कब आती है जब जो हमारे axillary verb होते है modal verb उनके साथ जब हम इस verb का यूज करेंगे तो without to आते है कुछ example देखते है आपको easily समझा जाएगा जब हम without to की बात करते है तो he can say ये क्या है हमारे axillary verb है या नि modal verb है तो उसके साथ हमारे say आया तो ये without to आया लेकिन ये हमारे infinitive verb ही कहलाएगी ओके next देखते है he will win the match ये हमारे verb हुई और ये हमारे axillary verb या निकि modal verb हुई तो जब modal verb का यूज होगा किसी भी verb के साथ तो to नहीं आएगा ठीक है यहाँ तक clear से भी को अब एक बात और मैं आपको बताना चाहूंगी हम daily to daily rhyme में कुछ sentence ऐसे ही बोलते है वो कुछ sentence की practice थोड़ा मैं करा दे तो बाकी आपको करनी है जो infinitive verb है वो spoken में बहुत ज़्यादा यूज होती है और हम daily बहुत ज़्यादा sentence यूज करते हैं कैसे जैसे is, am, are, was, were, will, be और two लग जाए तो इसके sense निकलेगी मैं वाला हूं मैं ये काम करने वाला हूं ऐसे sense जो निकलेगी तो वो two से बनेगा structure क्या होगा subject is, am, are, was, were, will, be plus two, plus were की first form, plus object यह हमारा structure होगा कुछ example सीखते हैं बाकी practice आप कीजिएगा मैं जाने वाला हूं तो subject आजाएगा तो I I के साथ M लगता है उसके बाद हमारे to और जाना होता है go I am to go मैं जाने वाला हूं मैं आने वाला हूं I am to come मैं तुम्हें पीटने वाला हूं I am to beat देखते हैं आगे गाड़ी आने वाली है The train The train is to come मैं तुम्हें पीटने वाला हूं I am to beat वह यहां आने वाला था तो क्या जाएगा He was to come here मैं फोन करने वाली थी She was to call समझाया? यह संटेंस ऐसे काफी बोलते हैं हम अपने डेली टू डेली लाइफ में और इनको इस्तेमाल कीजिएगा यूज कीजिएगा तभी आपको वीडियो देखने का फायदा होगा जब तक आप यूज नहीं करेंगे केवल वीडियो देखे कोपी बंद करके रख देंगे तो कुछ नहीं होने वाला है अगर सीखना है चाहते हो कि हम स्पोकन करें या हम कभी भी कोई भी एक्जाम दे उसमें हम समझ पाएं वीडियो को देखने के बाद प्रैक्टिक जरूर करना क्योंकि विदाउट प्रैक्टिस कुछ नहीं हो सकता वीडियो देखने से भी कुछ नहीं होगा आई होप आपको ये टोपिक अच्छे से किलियर हो गया होगा नेक्स्ट वीडियो में हम अगला टोपिक कवर करेंगे और अच्छे से समझेंगे तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले अगर मेरी वीडियो आप फर्स टाइम देख रहे हैं तो लाश्ट की वीडियो जरूर देख लेना ताकि ये वर्ब आपको अच्छे से किलिर हो जाए मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए रादे रादे